मैं चाहते हूं कि मैं जब जी हूंगी तो बंदू चोधरी के साथ मरूंगी तो बंदू चोधरी के साथ नहीं मैं साथी कर चुपी हूं इनके साथ मैं चाहते हूं कि जब रहूंगी तो मैं इनके ही साथ रहूंगी मेरे घौर वालब मेरे पीता जीने केस किये हैं आई विन प्यार का कोई ना कोई मामला सामने आता ही रहता है पर ये कहानी थोड़ी हट कर है जहां एक स्टूड़न को टीचर ने नहीं बलके टीचर को स्टूड़न लेकर फरार हो गई है दरसल इन दिनों बितिया में एक छात्रा का विडियो तीजी के साथ वाइरल हो रहा है वाइरल विडियो में छात्रा काजल अपनी शादी के बारे में बता रही है विडियो में छात्रा कह रही है कि घर वाले उसे मारने की धमकी दे रहे थे इसलिए मैं ही अपने प्रेमी शिक्षक को लेकर भाग गई हूँ जरा आप भे देखिए वो वाइरल विडियो मुझे ऐसा कदम उठाना पड़ा मैं मजबूर हो गई थी तो मैं क्या करती मुझे यहीं आचा लगा ओल मेरे पापा जीनी जो केस किये हैं नौल पूर ठाना में जा करके किये मेरे बेटी को अफ़ारन करवा दिया है या भागा दिया है यह सब गलत है मैं एह हमको नई भागाए हैं मैं इनको लेकर फुद भागी हैं मैं चाहती हूँ कि मैं जो बोल रही हूँ वही आप लोग सच मानिये मेरे घर वाला सब जूट बोला है लो, केस सब जूट किया है लो, वो बोला है लो जो कि मैं गारे बज़े इनके घर गई थी, वो सब गलत है, मैं इनके घर गारे बज़े नहीं गई थी, ए तो करीब दस बज़े का बात है, मैं इनके घर दस बज़े गई थी, वो पढ़ने के के लिए नई मैं इनके साथ जाने के लिए गई थी एक बोले थे लोगी चोदरी के साथ मरूंगी तो बंदू चोदरी के साथ तो सुना आपने की छात्रा साफ साफ कह रही है कि मैं जीऊंगी तो बंदू के साथ और मरूंगी भी तो बंदू के साथ अब ये विडियो सोशल मीडिया पर जम कर गर्दा मचा रहा है बता दें कि ए घटना बितिया के नवलपूर उपी थाना छेतर के नवलपूर गाउं की है जहां छात्रा काजल कुमारी और शिक्षक बंदू चोधरी घर से प्रेम प्रसंग में फरार हो गए लड़की के पिता रामनात साह ने नवलपूर थाने में मामला दर्ज करवा दिया है जिसके जवाव में लड़की ने भी एक विडियो वाइरल कर दिया और पूरे मामले को प्रेम प्रसंग का बता दिया शिक्षक बंदू चोधरी के साथ जीने बनने की बात भी लड़की ने कबूली है इस पूरे मामले पर नवलपूर थाना अध्यक्ष अजैस सिंग ने बताया है कि वाइरल विडियो की बात तो वो नहीं जानते है लेकिन इस मामले में थाने में लड़की के परिजनों ने जरूर अफरन का मामला दर्ज करा दिया है तो गुरू ये हुई ना अजब प्रेम की गजब कहानी इस खबर को हमारे लिए बितिया से फाइल किया है रमेंद्र गौतम डे तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहे और देखते रहें बिहार तक शुक्रिया हुआ है